मैं शाही सर आज केमिस्ट्री का दूसरा क्लास पढ़ाने जा रहा हूँ। स्टूडेंट्स से अनुरोध है कि आप इसे सब्सक्राइब अवश्य करें। अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो आपको अगला वीडियो नहीं मिल सकता है या पीछे वाला जो है से भूल सकता है, इसलिए सब्सक्राइब अवश्य करें प्लीज़। अब देखिए, सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड है और प्लस एच टू हाइड्रोजन, तो इसके मिश्रण को कहा जाता है वाटर गैस, भाप अंगार गैस हिंदी में कहते हैं। वाटर से भाप बनेगा इसलिए भाप अंगार गैस इसका नाम है। फिर है कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन, इसके मिश्रण को कहा जाता है प्रोड्यूसर गैस, वायु अंगार गैस। ध्यान रखिएगा, इसमें भाप अंगार आ गया, इसमें वायु अंगार आ गया। यह जो है सो बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है। अब है यहाँ पर है methane plus H two S यानी hydrogen sulphide plus C O two carbon dioxide, इसके मिश्रण को कहा जाता है बायोगैस। आपसे पूछा जाएगा कि बायोगैस कैसे बनता है, बायोगैस में क्या क्या कौन कौन सा गैस होता है, तो ये सब आपको बताना है, सब पूछा हुआ क्वेश्चन है। कोल गैस, कोल गैस में कौन कौन गैस होता है, तो मेथेन है C H four plus C O carbon monoxide plus hydrogen, यह जो है से कोल गैस कहलाता है। Marsh gas, marsh gas methane को कहा जाता है, यही नेचुरल गैस है। नेचुरल गैस मतलब प्राकृतिक गैस। मार्श गैस इसका नाम इसलिए है कि दलदली जगह पर यह गैस पाया जाता है और दलदली जगह को कहा जाता है, अंग्रेजी में कहा जाता है उसको मार्सी प्लेस, और वहीं पर जो है से यह गैस पाया जाता है, इसलिए इसको कहा जाता है मार्श गैस। सीएनजी इसका फुल फॉर्म हो गया कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, इसमें जो है मीथेन ही होता है सी एच फोर। अब आइए काला सोना, काला सोना है पेट्रोलियम को काला सोना कहते हैं। काला हीरा, कोल को काला हीरा कहते हैं। कभी-कभी आप जो हो सकता है मिस कर जाइएगा कि काला सोना काला हीरा, तो ऐसे याद करिएगा काला हीरा, तो हीरा तो कार्बन का अपरूप है, तो कार्बन का अपरूप है इसलिए कोल के कह दीजिएगा काला हीरा, और काला सोना पेट्रोलियम को कहिएगा। उजला सोना प्लेटिनम, हरा सोना चाय है, सुनहला रेशा गोल्डन फाइबर ये जूट को कहा जाता है, उजला रेशा कपास को कहा जाता है। अब आइए मोनोबेसिक एसिड, मोनोबेसिक एसिड में जो है से एक तो एच रहेगा, जैसे एच सी एल एक एच है, एच एन ओ थ्री है, एक ठो एच है, H two P O two है, तो इसको भी मोनोबेसिक कह रहे हैं। तो यहाँ पर आपको लगता होगा कि यहाँ तो दो एच है, तो बेसिक का मतलब कि क्षार, बेस क्षार, तो क्षार का मतलब है क्षार के पहचान हम ओ एच से करते हैं। तो देखिए इसका वास्तव में स्ट्रक्चर ऐसे होता है। तो स्ट्रक्चर में देखिए एक ओ एच है, एक एक ठो एच है, तो मोनो माने एक, तो इसलिए इसको मोनोबेसिक कहा गया है। ध्यान इसको रखिएगा, इसमें गड़बड़ाता है ढेर लोग। H two P O two जो है सो मोनोबेसिक एसिड है। डायबेसिक एसिड देखिए द्विभास्मिक अम्ल, H two S O four दो ठो एच है, H two C O three दो ठो है, डाया माने दो, I H three P O three, तो इसको भी डायबेसिक कहा जाता है। तो यहाँ पर भी जो है से गड़बड़ाने का चांस है कि तीन एच है, फिर भी इसको जो है से डायबेसिक कहा जा रहा है। तो देखिए इसका स्ट्रक्चर दे दिए हैं, तो ओ एच ओ एच जो है से दो ठो दिखाया गया है, इसलिए इसको डायबेसिक कहा गया है। ट्राइबेसिक, ट्राइबेसिक का मतलब त्रिभास्मिक अम्ल है, एच तीन रहना चाहिए। तो देखिए H three P O four, यह जो है सो बहुत बार बहुत से कंपटीशन में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखिए इसका स्ट्रक्चर दिए हैं, तो O H O H O H तीन ठो एच है। यह आई I T में भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, आई I T नवासी। अब जो है से देखिए टेस्ट ऑफ नाइट्रेट रेडिकल्स, यानी नाइट्रेट मूलक की पहचान कैसे करेंगे, परीक्षा उसकी कैसे करेंगे। तो यह अभी आया हुआ क्वेश्चन है। नाइट्रेट मूलक को हम टेस्ट करते हैं रिंग टेस्ट, इसके लिए होता है वलय परीक्षा, रिंग टेस्ट यानी वलय परीक्षा। तो इसमें कैसे पर टेस्ट किया जाता है, नाइट्रेट मूलक लीजिए जिसको टेस्ट करना है, जिस कंपाउंड को टेस्ट करना है उसको लीजिए, उसमें नाइट्रेट मूलक है या नहीं इसकी पहचान होगा। अब प्लस ये F S O four fresh यानी ताज़ा plus H two S O four. तो अगर ब्राउन रिंग यानी भूरा रिंग, अगर भूरा रिंग प्राप्त होता है, इसका मतलब कि लिया गया कंपाउंड में नाइट्रेट है, नाइट्रेट मूलक की पहचान। इसमें ऐसे पूछा जाता है कि नाइट्रेट मूलक का टेस्ट जो है से कैसे करते हैं, उस टेस्ट का क्या नाम है, तो रिंग टेस्ट है। और उसमें यह पूछा गया है कि जो रिंग टेस्ट होता है उसका कलर कैसा होता है, तो ब्राउन होता है। अब आइए ओलियम, तो ओलियम का सूत्र देखिए H two S two O seven, इसी को कहा जाता है ऑयल ऑफ विट्रियल, विट्रियल का तेल इसी को कहा जाता है। अब आइए देखिए सल्फर है, सल्फर है, एकर परमाणु संख्या सोलह है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किया हुआ है। देखिए लास्ट में है थ्री पी फोर, इसमें पूछा हुआ है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना है। तो देखिए पी जो है से पी में चार इलेक्ट्रॉन है, लेकिन पी में छः इलेक्ट्रॉन चाह रहा था, तो चार से छः घटा दिए तो दो।
तो दो हो गया, तो यही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो है सो दो है। अब आइए two N A C L plus M N O two manganese dioxide plus H two S O four, कौन गैस बनता है? तो देखिए क्लोरीन बनता है, ऐसा बैलेंस किया हुआ है, बैलेंस से मतलब नहीं है। देखिए यहाँ पर सी एल है, ठीक लगाइएगा कि क्लोरीन गैस बनेगा। कोल्बे रिएक्शन आइए, कोल्बे रिएक्शन देखिए, कोल्बे वैज्ञानिक का नाम है। पोटेशियम एसीटेट को जब इलेक्ट्रोलिसिस यानी विद्युत विच्छेदन कराया जाता है तो क्या बनता है, कौन गैस प्राप्त होता है? तो देखिए यहाँ पर ईथेन प्राप्त हुआ, ईथेन प्राप्त हुआ। देखिए C H three C double O K है, डबल किया हुआ है बैलेंस के लिए। तो सी दो हो गया, एच तीन दूनी छः, तो सी टू एच सिक्स आ गया। उसी तरह से पोटेशियम मैलीमेट, तो इसको जब विद्युत विच्छेदन कराया जाता है, विद्युत अपघटन कराया जाता है, तो देखिए इसका डबल प्राप्त होगा, सी एच टू ही है, तो सी एच टू है, तो देखिए सी टू एच फोर इसका डबल, सी दो आ गया, एच दो दूनी चार डबल करेंगे तो। अब है कि पोटेशियम सक्सीनेट अगर इसका कराएंगे तो क्या आ जाएगा, तो इथाइन बनेगा, इथीन बन गया, इथाइन बन गया। इथीन का मतलब हो गया कि इथिलीन है, इथिलीन आपका हो गया ओल्ड नेम, आई हो गया इथाइन जिसका ओल्ड नेम हो गया acetylene. Wurtz reaction, Wurtz reaction के बारे में इसके पहले हम बोले थे, वही है वुर्ट्ज रिएक्शन। देखिए अब यहाँ पर जो है सब मीथेन गैस कैसे बनता है, प्रयोगशाला में मीथेन गैस कैसे बनाया जाता है। तो सोडियम एसीटेट है, सोडा लाइम से क्रिया कराया हुआ है। Sodium acetate, when sodium acetate is treated with soda lime methane is obtained. Methane देखिए प्राप्त हो गया है, आप लोग पढ़े भी होंगे, मैट्रिक में भी है। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि एन ए ओ एच है, तो यहाँ पर देखिए N A O H, H E H जो है से ई जो है से एच से मिल गया, तो इसके बाद आ गया सी एच फोर बन गया, मीथेन बन गया। अब आइए सोडियम एसीटेट के जगह पर मान लिया कि कोई कह देगा कि सोडियम फॉर्मेट, तो सोडियम फॉर्मेट में देखिए एक एच है, ये एन ए ओ एच है, तो ई एच इस एच से मिलेगा, इस, इसी जैसा, इसको समझ जाइए कि मैथ का फार्मूला है, तो ई एच इससे एच से मिलेगा, तो देखिए यहाँ पर बन गया हाइड्रोजन गैस। यहाँ पर आपको आ गया देखिए C two H five C double O N A, तो ई जो है से एन ए ओ एच से क्रिया किया, तो ई एच जो है से देखिए इससे मिलेगा, तो सी टू एच सिक्स बन जाएगा, तो यहाँ पर इथेन बन गया। अब आइए प्रयोगशाला में जो है से एसिटिलीन गैस यानी इथाइन कैसे बनता है।
तो देखिए कैल्शियम कार्बाइड की प्रतिक्रिया जब जल से कराई जाती है, जल से क्रिया किया तो एसिटिलीन गैस बन गया। इसी गैस का उपयोग जो है से फल को पकाने के लिए किया जाता है। कार्बाइड कार्बाइड जो डाला जाता है यही कार्बाइड आपका है जो फल को पकाता है। देखिए जल में जो मॉइस्चर है उसे क्रिया करता है, एसिटिलीन गैस बनता है और यही एसिटिलीन गैस जो है से फल को पकाता है। अब आइए, ये अभी ये आया हुआ क्वेश्चन है कि यह एसिटिलीन जो है से क्षारीय के एम एन ओ फोर से जब प्रतिक्रिया करता है, अल्कलाइन क्षारीय के एम, अल्कलाइन का मतलब क्षारीय, के एम एन ओ फोर की उपस्थिति में जब प्रतिक्रिया इसको कराया जाता है तो क्या बनता है। तो देखिए यहाँ फोर ओ हो गया, फोर ओ तो कहा नहीं है तो वो कैसे जुट गया। तो अब देखिए के एम एन ओ फोर ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के चलते यहाँ ओ जुटा, ये बैलेंस के लिए फोर हुआ है। तो यहाँ पर जो बन गया यह बन गया ऑक्जेलिक एसिड, ऑक्जेलिक एसिड। अब देखिए सी टू एच टू जो एसिटिलीन गैस ही बना, इसका कुछ उपयोग जो है से का जिक्र कर दिए हैं। सी टू एच टू यानी एसिटिलीन गैस का उपयोग फल पकाने में, for ripening the fruit. Second में है वेल्डिंग, वेल्डिंग में इसका उपयोग होता है। तीसरा है कि बैलून में भरने के लिए इसका उपयोग होता है। अब आइए इससे यह जो है से दो ठो रिएक्शन दे रहे हैं, यह जो है से काफ़ी इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको पूछा गया है। इसको ऐसे पूछा जाता है कि एसिटिलीन गैस जो है जब इसकी क्रिया अमोनिकल क्यूप्रस क्लोराइड से कराई जाती है तो कॉपर एसिटिलाइड का कैसा अवक्षेप प्राप्त होता है। तो कॉपर कैसा होता है, तांबा कैसा होता है, तो लाल जैसा होता है। तो देखिए रेड प्रेसिपिटेट, रेड पीपीटी यानी लाल अवक्षेप, यानी छाली जैसा ऊपर जम जाएगा, लाल का जो लाल कलर का होगा। तो red precipitate is obtained when acetylene reacts with ammoniacal cuprous chloride. जब एसिटिलीन गैस को अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट से क्रिया कराया जाता है तो यहाँ पर बनता है क्या, सिल्वर एसिटिलाइड। तो सिल्वर एसिटिलाइड का कैसा अवक्षेप प्राप्त होता है यह पूछा गया है। तो इसको ऐसे पकड़ना है, सिल्वर और कलर में कैसा होता है, तो वास्तव में सिल्वर कैसा कलर में होता है, उजला। तो इसलिए व्हाइट प्रेसिपिटेट यानी उजला अवक्षेप प्राप्त होता है, उजला प्राप्त होगा। देखिए यह है अब इथिलीन आ गया। इथिलीन इसको जो है से I U P S C name में कहते हैं इथीन, ऐसे ऐसे है इथिलीन जो ओल्ड नेम है। तो देखिए इथिलीन जो है ऐसे कैसे बनता है, प्रयोगशाला में कैसे बनता है, इसको ध्यान रखिए। C two H five O H यानी यह है इथाइल अल्कोहल। अगर I U P S C name में बोलिएगा तो कहना पड़ेगा इथेनॉल।
तो यह पूछा हुआ क्वेश्चन है, जब इथेनॉल की क्रिया H two S O four से एक सौ पैंसठ डिग्री सेंटीग्रेड या 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर कराई जाती है तो क्या बनता है? तो ध्यान रखिएगा H two S O four जो है ना H two S O four को जल शोषक कहा जाता है। H two S O four is dehydrating agent H two S O four is desiccating agent यानी यह जल शोषक है, इसको जल से बहुत प्रेम है, जल से बहुत प्यार है, कहीं भी रहता है तो यह जो है से जल को खोजता है और जल को उस यौगिक से आउट कर लेता है। तो देखिए यहाँ C two H five O H तो इसे जल को ही निकाल लिया। और देखिए यहाँ जल पर निकल गया है, और जल निकल गया तो बाकी क्या बच गया, सी टू एच फोर। यही जो है से इथिलीन गैस बन गया, इथीन गैस बन गया। प्रयोगशाला में इसी तरह से बनाया जाता है। अब इसमें याद रखना है कि किस टेम्परेचर पर, तो एक सौ पैंसठ डिग्री सेंटीग्रेड पर या 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर ध्यान रखना है, याद रखना है, H two S O four से कराया जाता है। अब देखिए ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है कि इथिलीन जो है यानी इथीन जो है, इथिलीन कहिए चाहे इथीन कहिए, इथिलीन कहिएगा तो कहा जाएगा कि I U P S C name नहीं कह रहा है, ओल्ड नेम कह रहा है, और इथीन कहेगा तो I U P S C name कह रहा है। तो इसको क्षारीय के एम एन ओ फोर से कराते हैं। तो देखिए क्षारीय के एम एन ओ फोर से क्रिया कराए तो K M N O four oxidising agent है, और जिसके चलते जो है से वो यहाँ जुटा है। आ यह सोल्यूशन है क्षारीय, क्षारीय अल्कलाइन है, तो इसलिए एच टू ओ है। तो देखिए यहाँ पर जो बन गया इथिलीन ग्लाइकॉल बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इथिलीन ग्लाइकॉल। आ यही क्षारीय के एम एन ओ फोर से जब इसके जगह पर एसिटिलीन का जब क्रिया हम कराए थे यानी इथाइन का कराए थे, तो यहाँ पर दूसरा चीज़ बना था, यहाँ पर क्या बना था, ऑक्जेलिक एसिड बना था। और यहाँ पर क्या बन गया ये, यहाँ पर बन गया इथिलीन ग्लाइकॉल, ध्यान रखना है। अब देखिए यही C two H five O H है, इथेनॉल है, इसकी क्रिया जो है C H two S O four से ही कराई जा रही है, लेकिन यहाँ पर टेम्परेचर 160 डिग्री सेंटी, एक सौ पैंसठ डिग्री सेंटीग्रेड था, यहाँ पर 140 पर करा रहे हैं। तो H two S O four के बारे में अभी हम बताए हुए हैं कि H two S O four is dehydrating agent, H two S O four is desiccating agent, बहुत सा एजेंट है H two S O four. H two S O four is oxidising agent, ऑक्सीकारक है। H two S O four is sulphonating agent, बहुत सा H two S O four के बारे में कहा जाता है, काफ़ी गुण लिए हुए H two S O four. तो देखिए यहाँ भी क्या है कि यहाँ जल से इसको हम प्रेम बताए थे, तो देखिए यहाँ से भी जल खींच रहा है, यहाँ पर दो लगा दिया गया है। तो यहाँ पर जो प्राप्त हुआ है वह ईथर्स प्राप्त हुआ है, डाई इथाइल ईथर। अब आइए कुछ सॉल्ट के बारे में आइए, लवण के बारे में। देखिए एसिडिक साल्ट, एसिडिक साल्ट का मतलब अम्लीय लवण। अम्लीय लवण में क्या रहेगा कि इसमें एच जरूर रहेगा। देखिए एच यहाँ पर अंडरलाइन कर दिए हैं, एच है, यहाँ पर एच है, तो यह लवण है। N A H C O three अम्लीय लवण है।
C A H C O three का दी होल टू, तो ये अम्लीय लवण है, उस तरह से और भी बना सकते हैं, तो ये अम्लीय लवण में आ जाएगा। बेसिक साल्ट, तो बेसिक का मतलब होता है बेस क्षार, तो क्षार का मतलब है कि उसमें ओ एच जरूर रहेगा, तो उसे पकड़ लीजिएगा बेसिक लवण। जैसे एन ए ओ एच है, सी ए ओ एच का दी होल टू है, मान लिया कि फिर कोई कहेगा एल ओ एच का दी होल थ्री, यानी ओ एच जरूर रहेगा, तो उसको कहिएगा बेसिक, बेसु है, तो यानी कि बेसिक साल्ट आ गया वो। अब आ गया कॉमन साल्ट। कॉमन साल्ट का मतलब सामान्य लवण, साधारण लवण। तो देखिए एन ए सी एल है, M G C L two है, और जो है सब बहुत सा उदाहरण बोल सकते हैं कि कॉमन साल्ट में जो है से कौन कौन आ सकता है। से मान लिया कोई कह दिया कि एन एन ओ थ्री, तो कॉमन साल्ट में आएगा। तो कॉमन साल्ट का जो भी आप साल्ट याद रखे हुए हैं तो ये सब छांट लीजिएगा कि एसिडिक साल्ट नहीं होना चाहिए, एसिडिक साल्ट में एच रहता है, आई बेसिक साल्ट तो एकरा में ओ एच रहेगा, तो ये जो है सब जो बचेगा वो सब कॉमन साल्ट में ऐसे आएगा। अब आइए डबल साल्ट, तो डबल कहने का मतलब क्या है, डबल से स्पष्ट है कि उसमें साल्ट दो ठो होगा, यानी it is a combination of two salt, माने इसमें दो गो साल्ट का कॉम्बिनेशन है, तो दो गो साल्ट रहेगा तो ओकरा डबल साल्ट कहिएगा। जैसे देखिए मान लिया कार्नालाइट हम ले रहे हैं, तो K C L M G C L two into six H two O, तो देखिए इसमें दो साल्ट घुसा हुआ है, एक के सी एल है और एक M G C L two है। अगर के सी एल को अलग से खाली कहा जाए तो ये कॉमन साल्ट में आ जाएगा के सी एल, और M G C L two भी तो ये भी कॉमन साल्ट में आ जाएगा। तो K C L I into M G C L two into six H two O सब मिला करके है कार्नालाइट का सूत्र है, डबल साल्ट में आ जाएगा। K two S O four L two S O four whole three into चौबीस एच टू ओ है, तो इसमें भी दो साल्ट है। देखिए एक है K two S O four, एक है L two S O four whole three, तो यह जो है से क्या आ गया, दो गो साल्ट है, तो इसको डबल साल्ट कहेंगे। एन ए सी एल को कभी डबल साल्ट ना कहिएगा, एन ए सी एल को कोई कोई डबल साल्ट कह दिया तो डबल साल्ट उसको नहीं कहिएगा। H two S O four को कोई डबल साल्ट कह दिया तो H two S O four को डबल साल्ट ना कहिएगा। H two S O four तो सबसे पहले साल्ट है ही नहीं, तो एन ए सी एल जो है से डबल साल्ट नहीं कहिएगा, एन ए सी एल को आप कॉमन साल्ट कहिएगा। डबल साल्ट का मतलब आप याद रखिए कि डबल साल्ट, डबल का मतलब क्या होता है, दो, यानी कि दो साल्ट इसमें ऐड रहेगा। तो इस तरह से जो है से दो साल्ट अगर रहेगा तो कह दीजिएगा, मान लिया कि और जो है जिसमें और दूसरा कंपाउंड लीजिएगा ओकरा में भी दो साल्ट रहेगा तो कहिएगा कि डबल साल्ट है। जैसे देखिए एक और उदाहरण दिए हैं डोलोमाइट, तो डोलोमाइट है क्या, C A C A three into M G C O three, तो देखिए इसमें डबल साल्ट है, दो गो साल्ट घुसा हुआ है, एगो सी ए सी ओ थ्री है और एक M G C O three है। अगर ऐसे कह दिया जाए कि C A C O three कौन साल्ट है, तो सी ए सी ओ थ्री जो है से आपको इसमें आ जाएगा, कॉमन साल्ट में आ जाएगा। M G C O three कौन साल्ट है तो इसमें आ जाएगा, आपको कॉमन साल्ट में हुआ जाएगा। लेकिन ये दोनों मिला करके इसका सूत्र होता है डोलोमाइट का, तो यह डबल साल्ट में है। अब आइए कॉम्प्लेक्स साल्ट। कॉम्प्लेक्स का मतलब आप समझ रहे हैं जटिल लवण, तो जटिल लवण का मतलब है कि बहुत जटिल होगा। तो जटिल लवण में देखिए ब्रैकेट वगैरह देखिए, ब्रैकेट पे ब्रैकेट है, ये सब देखिए खाली ब्रैकेट लगा हुआ है, देखने से ही जटिल लग रहा है। यह जो है से आयन के रूप में नहीं टूटता है, मतलब ये टूट भी ब्रेक भी नहीं करता है। तो देखिए ये कॉम्प्लेक्स साल्ट है, तो कॉम्प्लेक्स साल्ट आपको खुद पहचान आ जाएगा। देखिए मोर लवण, तो ये सब कॉम्प्लेक्स साल्ट है। यह जो है से काफ़ी कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स साल्ट के अंतर्गत आता है। तो इस सब में ध्यान रखिएगा, ये सब आया हुआ क्वेश्चन है, और नहीं तो गलत हो सकता है कि कौन कौन साल्ट है। ऐसे सिर्फ रटना नहीं है, कंपटीशन है, इसलिए समझना है। एरोमेटिक कंपाउंड, आइए देखिए एरोमेटिक जो है, एरोमेटिक शब्द की उत्पत्ति जो है से एरोमा से हुआ है। एरोमा का मतलब होता है गंध देने वाला, यानी एरोमेटिक कंपाउंड जो है से गंध देने वाले होते हैं। एरोमेटिक कंपाउंड को अगर जलाया जाएगा तो बहुत कालिख निकलता है, यानी सूटी फ्लेम। तो यह पूछा हुआ क्वेश्चन है, एरोमेटिक कंपाउंड जो है कालिख युक्त ज्वाला, यानी खूब कालिख निकलेगा, या किस कंपाउंड को जलाने से खूब कालिख कालिख निकलेगा, तो इसको एरोमेटिक कंपाउंड को, तो ये ध्यान रखिएगा, ये पूछा हुआ है सूटी फ्लेम। अब आइए फ्लक्स प्लस गैंग। फ्लक्स का मतलब होता है द्रावक कहिए, सुद्रावक कहिए, प्राद्रावक कहिए। गैंग है, गैंग का अशुद्धि है, अशुद्धि है। यह जो है से अयस्क में जो अशुद्धि पाया जाता है, अयस्क के बारे में, अयस्क के बारे में बताएंगे, अभी यहाँ ऐसे समझ लीजिए। अयस्क में जो अशुद्धि पाया जाता है, अयस्क से जो धातु का निष्कर्षण होता है ओर्स, तो ओर्स में जो अशुद्धि पाया जाता है उसी को कहा जाता है गैंग, यानी अशुद्धि, इम्प्यूरिटी। हिंदी में कहिएगा तो गैंग कहिए, अधात्री कहिए, अशुद्धि कहिए। यानी कहने का मतलब है कि गैंग क्या है, impurities, impurities present in the क्या ओर्स is called gangue. और फ्लक्स जो है ये क्या है कि गैंग को हटाने के लिए बाहर से डाला गया एक पदार्थ है जो गैंग से क्रिया करके, जो इससे क्रिया करके और उसके धातु के निष्कर्षण में इसका उपयोग होता है। और गैंग से क्रिया करके और धातु मल बना लेता है और वह जो है से बाहर उसको आउट कर दिया जाता है। यह स्लैग है। जैसे देखिए इस यह पूछा हुआ है कि एफी का जब निष्कर्षण होता है लोहा का, तो क्या गैंग मिलता है, उसमें क्या फ्लक्स यूज किया जाता है और उसमें जो है से क्या गैंग होता है। तो देखिए जब लोहा का निष्कर्षण हो रहा है तो गैंग की भूमिका में कौन होता है, तो एस I O two यानी सिलिका, बालू।
और इसमें जो बाहर से पदार्थ मिलाया जाता है तो वह जो है से चूना पत्थर मिलाया जाता है सी ए सी ओ थ्री, और यही सी ए सी ओ थ्री जब ब्रेक करता है तो सी ए ओ यानी कली चूना में आ गया, तो यह जो है से आपका फ्लक्स का काम करेगा। आ ये गैंग हो गया, और धातु मल C S I O three आ गया। तो आपसे पूछा जाएगा कि लोहा के निष्कर्षण में स्लैग क्या बनता है, तो C S I O three, C S I O three जो है से स्लैग बनेगा लोहा के निष्कर्षण में। गैंग ये जो है फ्लक्स, देखिए इसका हिंदी में द्रावक कहते हैं या गालक कहते हैं, हिंदी कुछ भी कह लीजिए, अंग्रेजी फ्लक्स कहना पड़ेगा। आ गैंग को क्या कहा जाता है, गैंग है या धात्री है, तो ये और ये अगर मिल गया तो देखिए बन गया धातु मल, यही है। अब देखिए यह जो है से क्या है कि कॉपर का जब निष्कर्षण होता है, ये पूछा गया कि कॉपर के, के निष्कर्षण में जो है से स्लैग क्या मिलता है, तो स्लैग मिलता है F E S I O three. अब यहाँ पर देखने में लग रहा है लड़का लोग को गड़बड़ी क्या होता है कि F E S I O three जब देखा कि यह स्लैग है तो देख लिया कि एफ ई है, तो यह किसके निष्कर्षण में ही मिलेगा, तो टिक लगा देगा कि एफ ई के, जो गलत हो जाएगा। कि कॉपर से निष्कर्षण के टाइम में F E S I O three मिलता है। इसमें फ्लक्स का काम करेगा एफ ई ओ, आ गैंग का जो काम करता है अशुद्धि का वो एस आई ओ टू, यानी वही सिलिका बालू। और कॉपर के निष्कर्षण, कॉपर का जब निष्कर्षण होता है तो इसके बाद जो है से ninety eight percent, ninety eight लगभग माने उतना परसेंट जो है कॉपर प्राप्त होता है, उसको कहा जाता है ब्लिस्टर कॉपर, फफोलेदार तांबा। ये भी पूछा हुआ है कि निष्कर्षण से जो कॉपर प्राप्त होता है इसको क्या कहते हैं, तो उसको क्या क्या कहा जाता है, फफोलेदार तांबा, ब्लिस्टर कॉपर। और स्टेनलेस स्टील आई है, यह जो है देखिए लोहा plus carbon plus chromium plus nickel का मिश्रण है, तो यह है स्टेनलेस स्टील यानी इस्पात। अब आइए इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड यानी विद्युत संयोजक या आयनिक बंधन, तो यह धातु प्लस अधातु, जब धातु और अधातु जो है से क्या है रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं तो जो कंपाउंड बनता है तो वह रहेगा विद्युत संयोजक। इसमें क्या है कि इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण होता है, जब बॉन्ड बनता है तो इलेक्ट्रॉन्स का transference of electron takes place in electrovalent bond. Electrovalent bond में जो है से इलेक्ट्रॉन का क्या होता है, स्थानांतरण होता है, इस तरह से बंधन बनता है। यह जो इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड है विद्युत संयोजक बनते हैं, इसमें देखिए इसको डिफाइन करेंगे तो क्या है कि इलेक्ट्रॉन का स्थानांतरण इसमें होता है।
यह जो है इसका कुछ गुण दे रहे हैं, तो गुण में देखिए यह क्या है कि सुचालक होता है। विद्युत का सुचालक इसलिए होता है कि यह आयन के रूप में टूट जाएगा, धातु और अधातु रहते रहेगा तो आयन के रूप में टूट जाएगा, धातु पर प्लस रहेगा आयन और अधातु रहेगा ओकरा पर माइनस रहेगा। तो जब प्लस और माइनस आयन के रूप में टूट गया तो विद्युत का क्या होता है, सुचालक होगा ये। इसमें बंधन काफ़ी मजबूत होता है। विद्युत संयोजक यौगिक का बंधन काफ़ी मजबूत इसलिए होता है कि उसमें प्लस और माइनस दोनों आयन है, तो प्लस और माइनस के बीच जो है तो बंधन तगड़ा हो जाएगा। तो जब बंधन तगड़ा होगा तो बीपी और एमपी उसका क्वथनांक गलनांक वगैरह हाई हो जाएगा, काहे कि बंधन मजबूत हो गया। इस तरह का जो यौगिक है विद्युत संयोजक यौगिक, वह जल में घुलनशील होता है और कार्बनिक विलायक में क्या है कि यह घुलनशील होता है। कार्बनिक विलायक में अघुलनशील होगा। कार्बनिक विलायक में देखिए ये भी पूछा गया है, कार्बनिक विलायक का कुछ उदाहरण दीजिए, तो याद रखिएगा C six H six benzene कार्बनिक विलायक है, C two H five O H ethyl alcohol है, ये कार्बनिक विलायक है, किरोसिन ऑयल कार्बनिक विलायक है, पेट्रोल कार्बनिक विलायक है, एसीटोन कार्बनिक विलायक है, C C L four carbon tetrachloride कार्बनिक विलायक है, ईथर कार्बनिक विलायक है, सब कार्बनिक विलायक लगभग हम लिख दिए हैं। तो क्या है कि विद्युत संयोजक यौगिक कार्बनिक विलायक में अघुलनशील होता है, इनसोल्युबल होता है और जल में क्या है कि सोलुबल होता है। कार्बनिक जो भी कंपाउंड है, कार्बनिक कंपाउंड, वह सहसंयोजक बंधन बनाता है। आ यह है विद्युत सहजो सहसंयोजक, विद्युत संयोजक बंधन है। तो विद्युत संयोजक जब बंधन है तो सहसंयोजक बंधन में कैसे घुलनशील होगा? घुलनशीलता के बारे में कहा जाता है कि लाइक डिजॉल्व्स लाइक, यानी लाइक लाइक को डिजॉल्व कर लेता है। तो विद्युत संयोजक बंधन है और यह जो है से जितना भी कार्बनिक यौगिक होता है उसमें सहसंयोजक बंधन होता है, यानी कोवैलेंट बॉन्ड होता है, इसलिए यह जो है से कार्बनिक विलायक में नहीं घुलता है। कार्बनिक विलायक में अघुलनशील रहेगा लेकिन जल में घुलनशील रहेगा। एन ए सी एल है, जैसे इसका उदाहरण दिए हैं इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड का, देखिए N A C L, N A O H, C A O, तो एन ए सी एल, तो एन ए क्या है धातु, और सी एल क्या है अधातु। और धातु का मतलब दिमाग में ऐसा रखिएगा कि गैस रहना चाहिए, गैस रहेगा तो अधातु रहेगा, उसमें जो है इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं करेगा। देखिए एन ए ओ एच है तो यह आपका क्या है विद्युत सह विद्युत जो है संयोजक बंधन है। सी ए ओ है तो देखिए सी ए क्या है धातु है, और वो ऑक्सीजन क्या है गैस है तो धातु है। तो इस तरह से जो है से धातु अधातु देख करके धातु अधातु रहेगा तो कहिएगा कि विद्युत इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड है, माने विद्युत सहसंयोजक बंधन है, और उस प्रकार का यौगिक विद्युत संयोजक यौगिक है।